फिल्म की शुरुवात में एक हॉस्पिटल दिखाये जाता है जहां ग्वेन नाम की एक खूबसूरत नर्स अपनी पेशेंट का ख्याल रख रही थी ये पेशेंट काफी बूड़ी थी इसलिए उसे अचानक से सांस लेने में तकलीफ होने लगती है तब ग्वेन उसे ऑक्सि उस पेशेंट की मदद के लिए वहां आ सके तभी डॉक्टर वहां आ जाती है और उस पेशेंट के दिल को पंप करने लगती है दूसरी तरफ ग्वेन दरवाजे के पास खड़ी होकर मुस्कुरा रही थी जिससे पता चलता है ग्वेन एक साइको है और उसे अपने पेशें के साथ जो भी किया उसका उसे कोई पचतावा नहीं है इसके साथ ही सीन शिफ्ट होता है और हमें एक फैमिली दिखाई जाती है जिसमें टॉड मीरा और उनका बेटा मैक्स है यहां मीरा अपने हस्बेंट टॉड के लिए नाश्टा बना रही थी तभी उनका बेटा मैक्स वहां आ जाता है और कहता है मेरे पैरों में दर्ध हो रहा है दरसल मैक्स को मस्कुलर डिस्ट्रोफी नाम की एक बिमारी है जिस वजह से वह नॉर्मल इंसान की तरह नहीं चल सकता इसलिए वो क्रचिस यानि के बैसाखी का सहारा लेता है यहां मीरा मैक्स को लेकर काफी प इसलिए तुम्हें इतनी फिक्र नहीं करनी चाहिए तभी हम उस साइको नर्स ग्वैन को देखते हैं जिसे यहां मैक्स की देख भाल के लिए रखा गया है यहां ग्वैन एक फैमिली मेंबर की तरह रहकर मैक्स का ख्याल रखती है इसके बाद वो चारों लोग एक साथ बै ग्वैन ये सब सिर्फ अपने मज़े के लिए करती थी जैसा कि हमने कहानी की शुरुवात में देखा था खैर कुछ समय बाद टॉड काम पर जाने के लिए तयार होने लगता है जिस दोरान मीरा टॉड के सूट को साफ करने लगती है टॉड और मीरा को इतना करीब देखकर ग्वैन जैलस फील करने लगती है क्योंकि ग्वैन को टॉड पसंद आने लगा था टॉड के ओफिस जाने के बाद मीरा की एक फ्रेंट केरन वहाँ पर आ जाती है मीरा और केरन जब बाते कर रही थी ग्वैन मैक्स के साथ खेलने के बहाने उनकी बाते सुनने लगती है केर मैक्स के लिए परफेक्ट है लेकिन तभी अचानक से मैक्स की चिलाने की अवाज आती है क्योंकि वो क्रचिस टूटने के कारण गिर गया था मीरा मैक्स के गिरने पर ग्वेन को दोशी मांगती है क्योंकि उसे लग रहा था कि मैक्स ग्वेन की लापरवाही की वज़े से गि क्योंकि उसने Gwen पर गुसा किया था Gwen कहती है कि तुम्हें माफी मांगने की कोई जरूरत नहीं है क्योंकि मैं समझती हूँ एक मापर क्या बीठती है जब उसके बच्चे को चोट लगे हाला कि हम जानते हैं Gwen ने ही उन क्रचिस को ढीला किया था जिसकी वज़े से मैक्स को चोट लगती है खैर इस बातचीत के बाद Gwen मीरा के लिए थेरेप्यूटिक चाय बनाती है ताकि उसको थोड़ा आराम मिल सके दूसरे दिन मीरा मस्किलर डिस्ट्रोफी वाले लोगों के एक ग्रुप को जोइन करती है जिसमें मौजूद लोगों के फ्रेंट्स या रेलेटिव्स मैक्स की तरह ही इस बिमारी से जूज रहे थे वहाँ पर मीरा मैक्स की कहानी बताते हुए रोने लगती है उसे बुरा लगता है कि मैक्स नॉर्मल बच्चों की तरह अपनी जिन्देगी नहीं जी पा रहा इसके बाद जब मीरा घर लोगती है ग्वेन उसके पास आकर उसे वही थेरेपिटिक चाय ओफर करती है एक दिन मीरा जब सोफे पर सो रही थी तब डॉक्टर केलर मैक्स को क्रचिस देने के लिए घर पर आती है और मैक्स से मिलने जाने लगती है लेकिन ग्वेन डॉक्टर केलर को वही रोक देती है और उसे कहती है कि Max अभी सो रहा है तुम अभी उससे नहीं मिल सकती इसलिए Dr. Gwen को क्रचिस दे कर महा से जाने लगती है लेकिन जाते वक्त वो Gwen को गोर से देखती है और कहती है शायद मैं तुम्हें जानती हूँ लेकिन मुझे अभी याद नहीं आ रहा कि मैंने तुम्हें कहां देखा है लेकिन जैसे ही मुझे याद आएगा मैं तुम्हें जरूर बताऊंगी इतना कहकर वो महाँ से चली जाती है इसी शाम Gwen डॉक्टर कैलर के घर जाती है और उन्हें बताती है कि मैं अभी भी तुम्हें याद करती हूँ इतना कहकर Gwen घर के अंदर आ जाती है और डॉक्टर कैलर को किसी चीज़ का इंजेक्शन लगा देती है जिसके बाद वो बताती है हम एक ही हॉस्पिटल में काम किया करते थे दरसल कहानी की शुरुवात में Gwen ने जिस पेशेंट को मारने की कोशिश की थी उसे डॉक्टर कैलर ने ही बचाया था खैर Gwen यहाँ पर बता देती है कि उसी ने उस पेशेंट को मारने की कोशिश की थी Gwen की बातों से पता चलता है कि उसे families से problem होती है और वो families को target करके उन्हें मार देती है इस बार वो Todd की family को मारने वाली थी लेकिन उसे Dr. Keller का डर था कि कहीं वो Gwen की सच्चाई उन लोगों को ना बता दे इसलिए वो Dr. Keller को जहर का injection लगा कर मार देती है इसी रात मीरा के पास डेविड नाम के एक आदमी का call आता है वो मीरा को बताता है मैं उसी community का member हूँ जिसे हाल ही मैं तुमने join किया है साथ ही वो बताता है कि मेरे बेटे को भी muscular dystrophy नाम की बिमारी है ये सुनके मीरा emotional हो जाती है और उसका डेविड को देखने का मन करता है लेकिन डेविड ने अपनी profile पर blood pick लगाई थी जिस वजह से वो उसे सही से नहीं देख पाती यहां डेविड बताता है कि मेरी wife की death हो चुकी है इसलिए मैंने अपने बेटे की देखभाल के लिए एक nurse को रखा है जिस पर मीरा कहती है कि तुमने nurse को घर पर रखके सही किया है तब ही हम देखते हैं कि डेविड और कोई नहीं बलकी Gwen है जो computer की मदद से अपनी आवाज बदल कर बात कर रही थी अगली सुभा Karen मीरा के घर पर आती है जहां वो गलती से Todd की shirt पर drink गिरा देती है इसलिए Gwen Todd की shirt को साफ करने के लिए laundry room में ले कर जाती है यहां मीरा Karen को अंदर वाले room से अपना bag लाने को कहती है इसलिए Karen उस room की और जाने लगती है जिस दोरान वो Gwen को देखती है जो Todd की shirt को सूंग रही थी यह देखकर Karen को समझ आ जाता है कि Gwen Todd को पसंद करती है मगर Karen मीरा को यह बात नहीं बताती क्योंकि उसे डर था कि कहीं उसके बताने से मीरा की family ना टूट जाए इसके बाद रात को हम Gwen को देखते है जो David बनके फिर से मीरा से बात कर रही थी और उसे Max की condition के बारे में पूचती है जिस पर मीरा कहती है जिस दिन Max गिरा था उस दिन मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा था जिसके बाद Gwen मीरा को अपनी नर्स को चेक करने के लिए कहती है इसके बाद Gwen phone को काड़ देती है और तुरंत मीरा के रूम में पहुच जाती है ताकि वो मीरा को डेविड से phone पर बात करते हुए पकड़ सके Gwen का ये plan successful हो जाता है और वो मीरा पर Toad को धोखा देने का आरोप लगाती है साथी वो Toad को भी बताती है कि मीरा अभी अभी किसी आदमी से phone पर बात कर रही थी असल में Gwen का plan था कि Toad मीरा पर doubt करके उससे अलग हो जाए लेकिन Toad अपनी बीवी पर बिल्कुल भी doubt नहीं करता उल्टा Gwen को कहता है कि मीरा आजकल बहुत जादा काम कर रही है जिस वज़र से रात में उसकी नीद भी पूरी नहीं हो पाती तभी अचानक Gwen Toad को गले लगा लेती है और उसे goodnight wish करती है असल में Gwen किसी भी तरह Toad को पाना चाहती थी इसलिए वो Toad के करीब आने की कोशिश करती है अगली सुबा हम Gwen और Toad को किचन में देखते हैं जबकि मीरा अभी भी सो रही थी और Gwen को देखकर ऐसा लग रहा था कि वो Toad के साथ समय बिताने के लिए नए नए तरीके ढूंडती रहती है यहाँ Gwen Toad को छू कर उसे रिजहाने की कोशिश करती है लेकिन तभी मीरा वहाँ आ जाती है और देखती है Gwen ने घर का सारा काम खतम कर दिया है तभी Toad को मीरा की चिंता होने लगती है क्योंकि वो अक्सर मीरा को सोफे पर सोते हुए देखता था इसी बीच मीरा को केरन का फोन आता है जो की मीरा को थैंक्स कहने के लिए फोन कर रही थी क्योंकि मीरा ने केरन के जन्म दिन पर उसे फूल भेजे थे ये सुनकर मीरा कन्फ्यूस्ट हो जाती है क्योंकि उसने केरन को कोई फूल नहीं भेजे थे यहां केरन मीरा को लेकर टेंशन में आ जाती है और उसे डॉक्टर के पास जाने को कहती है इसके बाद मीरा को पता चलता है कि केरन को वो फूल ग्वेन ने भेजे थे ग्वेन मीरा को कहती है कि तुम केरन का जनम दिन भूल गई थी इसलिए मैंने उसे फूल भेज कर विश कर दिया वो दोनों बात ही कर रही थी कि तभी अचानक मीरा को चक्कर आने लगते हैं ग्वेन मीरा को संभाल कर सोफे पर बिठा देती है मीरा कहती है कि मुझे डॉक्टर को दिखाना चाहिए साथी वो ग्वेन को टोड को इसके बारे में ना बताने के लिए कहती है तबी Gwen कहती है तुम्हें hospital जाने की कोई जरूरत नहीं है मैं तुम्हारा blood sample लेकर उसे lab में test कराने के लिए भेज दूंगी इसी रात मीरा डेविट से बात करती है और उसे घर की सारी problem बताती है उसी दोरान टोड और मैक्स महाँ पर आ जाते हैं जिनने देखकर मीरा call disconnect कर देती है यहां मीरा मैक्स को उसके कमरे में ले जाना चाहती थी लेकिन मीरा को अचानक से धुंदला धुंदला दिखाई देने लगता है इसलिए वो मैक्स को कहती है कि तुम चलो मैं आती हूँ लेकिन उसे इतनी तेज नीद आती है कि वो वही सोफे पर सो जाती है कुछ देर बाद वैबर नाम के एक आदमी का मैसेज आता है जो कहता है डैविड एक फ्रोड है अगले दिन तोड मीरा को जगाने की कोशिश करता है तभी वो मीरा के फोन में वैबर का मैसेज देखता है तोड को कुछ समझ नहीं आ रहा था कि ये वैबर और डैविड है कौन और मीरा इनसे क्यों बात करती है वही मैक्स भी परेशान था कि उसकी मा आजकल इतना जादा क्यों सोती है यहां ग्वेन 24 घंटे घर पर काम करती थी फिर भी मीरा उसके बारे में गलस सोच रही थी इसलिए मीरा उससे माफी मांगती है जिस पर ग्वेन खुश होती है क्योंकि उसे लगने लगा था कि अब सभी उसे फैमली का हिस्सा मानने लगे है इसी बीच मीरा को डेविड के बारे में एक और मैसेज आता है जिसे ग्वेन भी देख लेती है लेकिन मीरा मैसेज का reply करती है कि मुझे messages करके परिशान मत करो इसके बाद मीरा काम पर जाने के लिए खुद को किसी तरह से तैयार करती है ओफिस पहुचते ही वो अपनी दोस्त कैरन से मिलती है और उसे कहती है कि मेरी blood report बिल्कुल ठीक है साथ ही कहती है कि Gwen ने सही कहा था मुझे बस थोड़े अराम की जरूरत है केरन कहती है कि तुम्हें किसी ऐसे डॉक्टर को दिखाना चाहिए जिसका Gwen से कोई लेना देना ना हो लेकिन मीरा केरन की बात पर ध्यान नहीं देती है और तभी Gwen डेविट बन कर मीरा को मेल करती है और मेल में लिखा था कि वैबर उसे बदनाम करने की कोशिश कर रहा है इसी बीच वैबर का भी उसके पास मेल आता है कि तुम्हारा बच्चा खत्रे में है इसलिए मैं तुम्हें मिलना चाहता हूँ घर पहुँचकर मीरा गवेन को वैबर के बारे में बताते हुए कहती है कि कि मैं वैबर से कैफे में मिलने वाली हूँ तभी टोड वहां आ जाता है और मीरा की बाते सुन लेता है जिससे टोड बहुत दुखी हो जाता है क्योंकि अब उसे लग रहा था कि मीरा सच में उसे धोका दे रही है जिसके बाद हम मीरा को एक कैफे में जाते हुए देखते हैं जहां उसकी मुलाकात वैबर से होती है और वहां उसे पता चलता है कि वैबर ही असलियत में डेविड है और वो से कहता है कि मेरा कोई भी बच्चा नहीं है और मैंने तुमसे कभी भी बात नहीं की बलकि कोई मेरे नाम का यूज करके तुमसे बात कर रहा था इसके बाद डेविड बताता है कि मेरी वाइफ कैरल को कैंसर था इसलिए वो कीमो थेरपी लिया करती थी फिर एक दिन लॉरल के पास किसी आदमी का मेल आया जिसने उससे दोस्ती करके कीमो थेरपी बंद करने और डॉक्टर से ना मिलने की सला दी जिस वजह से लॉरल की डैथ हो गई डेविट की बीवी को जिसने मेल किया था मीरा को वो उसकी फोटो दिखाता है मीरा कहती है ये तो वही आदमी है जो अब तक डेविड बनकर मुझसे बाते कर रहा था लेकिन मीरा को अभी भी गवैन पर कोई डाउट नहीं था खेर हम तभी टॉड को कैफे के बाहर देखते हैं जो मीरा का पीछा कर रहा था यहां Todd मीरा को डेविड से गले विलते हुए देखता है जिससे उसे यकीन हो जाता है कि मीरा सच में उसे चीट कर रही है दूसरी तरफ हम Karen को देखते हैं जो मीरा को एक बैग देने के लिए उसके घर पर आती है बैग देने के अलावा उसका एक और मोटिव था वो Gwen से अकेले में बात करना चाहती थी यहां Karen Gwen को कहती है मैंने तुम्हें Todd की शर्ट को सूंगते हुए देखा था और मैं जानती हूँ तुम Todd को पसंद करती हो साथी Karen उसे धंकी देती है कि अगर तुमने मीरा के परिवार के साथ कुछ भी गलत किया तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा इतना कहके Karen वहाँ से जाने लगती है तभी Gwen उसकी पीट पर कुछ मार कर उसे बेहोश कर देती है जिसके बाद वो Karen को एक सुनसान जगा पर ले जाती है और उसे मारने के लिए उसकी बोडी में ड्रग इंजेक्ट कर देती है जिसके बाद वो उसे वही पर छोड़ कर चली जाती है यहां मीरा को देखते हैं जो डिनर बना रही थी तभी Gwen मैक्स की फिजिकल थेरपी कराकर घर वापस आती है और चुपके से Gwen मीरा का चाकू चुरा लेती है और इसके बाद अपने पुराने दोस्तों से मिलने का बहाना बनाके वो डेविट के घर चली जाती है यहां में पता चलता है कि Gwen डेविट की वाइफ की नर्स रह चुकी थी और उसी ने डेविट की वाइफ से एक आदमी बन कर बात की और उसे डॉक्टर से ट्रीटमेंट ना लेने की सला दी यहां Gwen चाकू से वार करके डेविट को भी जान से मार देती है और डेविट की बोड़ी के पास मीरा का बलड गिरा देती है ताकि पुलिस को लगे मीरा ने डेविट का कतल किया है इसके बाद Gwen डेविट का बैग लेकर वहाँ से निकल जाती है इसी रात टोड को देखते हैं जो नशे की हालत में घर आता है असल में मीरा की वज़े से वो काफी परेशान था जिस वज़े से उसनी इतनी ड्रिंट कर ली थी इस मौके का फायदा उठाते हुए Gwen टोड के करीब आने लगती है और उसे रूम में ले जाकर उसके साथ इंटीमेट होने की कोशिश करती है लेकिन टोड अभी भी अपनी वाइफ के लिए लोयल था इसलिए वो से वहाँ से जाने के लिए कहता है अगली सुबा जब मीरा की आँख खुलती है वो डेविट के मैसेज को देखती है जिसमें लिखा था कि मैं अपने लिटल बॉय की वज़े से पूरी राथ सो नहीं सका असल में ये मैसेज ग्वेन ने ही सेंड किया था ताकि पुलिस को लगे डेविड का कतल मीरा ने किया है खैर मीरा की नजर बोटल पर लिखे लिटल बॉय वर्ड पर जाती है जो ग्वेन ने लिखा था इसे देखते ही मीरा को याद आता है कि डेविड और ग्वेन दोनों ही लिटल बॉय वर्ड को लिखते है यहां मीरा को ग्वेन पर शक होता है इसलिए वो बोटल का पानी फैक देती है तब उसे बोटल के अंदर एक पाउडर दिखाई देता है जिससे उसे पता चल जाता है कि ग्वेन कुछ दिनों से उसके पानी में कोई दवाई मिला रही थी इसी वज़ा से उसे इतनी नीद आती है इसके बाद मीरा ग्वेन के रूम में जाती है जहां उसे एक किताब मिलती है जिसमें जहरीली दवाईयों के बारे में लिखा हुआ था इसके बाद मीरा को बैट के नीचे काफी सारी दवाईयां भी मिलती है इसी दोरान ग्वेन घर पर वापस आ जाती है और उसकी कार की आवाज सुनते ही मीरा उसके रूम से बाहर निकल जाती है तब ग्वेन देखती है कि मीरा अभी भी जाग रही है जिससे वो समझ जाती है कि मीरा ने उस बोटल से पानी नहीं पिया यहां मीरा पता लगाने की कोशिश करती है कि आखिर ग्वेन ने उसे कौन सी दवाई दी है लेकिन तभी ग्वेन उसके लिए एक ओर ड्रिंक लेकर आती है और उसे आराम करने की सला देती है इसके बाद ग्वेन मैक्स को फिजिकल थेरपी के लिए क्लिनिक ले जाने का कहती है जिस पर मीरा उन्हें आज की थेरपी को कैंसल करने के लिए कहती है लेकिन मैक्स जाने की जिद करता है क्योंकि जिस जगा पर उसकी फिजिकल थेरपी होती है वहाँ उसका फुटबोल मैच भी था जिस वज़ा से मीरा उन्हें नहीं रोक पाती ग्वेन और मैक्स के जाने के बाद मीरा दुबारा से ग्वेन के रूम में जाती है और एक वीडियो रिकोर्ड करती है जिसमें वो ग्वेन के सारे कारणामों के बारे में बताती है साथी वो टोड को कॉल करके इस बारे में सब कुछ बता देती है और ग्वेन की रिपोर्ट करने के लिए पुलिस स्टेशन जाने लगती है लेकिन तभी ग्वेन वापस लोटाती है क्योंकि उसे भी doubt हो चुका था कि मीरा को उसकी हरकतों के बारे में सब कुछ पता चल चुका है। यहां मीरा देखती है कि Gwen के साथ Max नहीं है। इसलिए वो Gwen से Max के पास चलने के लिए कहती है। जब वो दोनों Max के पास जा रहे थे तब Gwen बताती है कि मैंने बहुत सारे patients का इलाज किया। पर किसी भी patient ने मुझे कभी family member की तरह नहीं रखा। मगर तुमारी family ने मुझे एक family member की तरह रखा है। इसलिए मैं तुम्हें मार कर तुम्हारी जगा ले लूँगी और इस family को अपनी खुद की family बना लूँगी। दरसल Gwen Todd को पसंद करती थी। इसलिए वो मीरा को मार कर उसकी जगा लेना चाती थी। दूसरी और हम Todd को देखते हैं जो घर आकर मीरा को ढूणने लगता है जिस दोरान उसे मीरा का फॉन मिलता है और वो उस फॉन में मीरा की recorded वीडियो देखता है जिससे उसे Gwen की सारी सच्चाई पता चल जाती है। इधर मीरा बताती है कि मैंने Dr. Keller, Karen और David को मार डाला है। यह सुनकर मीरा को Max की फिक्र होने लगती है। थोड़ी देर के बाद Gwen मीरा को अपने घर पर ले जाती है। जहां पहुँचकर मीरा Max को ढूणने लगती है। तभी Gwen बताती है कि Max अभी भी क्लिनिक में है और मैं य David की बोडी के आज पास छिड़क दिया। इसलिए पुलिस की नजर में तुम अब एक क्रिमिनल हो जिससे Todd और Max भी तुमसे नफरत करने लगेंगे। यह सुनकर मीरा वहाँ से भागने की कोशिश करती है लेकिन Gwen उसे पकड़ लेती है और दोनों के बीच fight होने लगती है। तभी मीरा किसी तरह से बचते हुए एक बरतन से Gwen के सिर पर वार करती है जिससे Gwen वही पर बेहोश हो जाती है। जिसके बाद मीरा तुरंत वहाँ से भाग कर अपने घर आ जाती है। कहानी के एंड में हम Todd, Max और मीरा को एक साथ देखते हैं जो की फिर से अपनी खुशाल ज रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक्स फॉर वोचिंग।